Hello student, welcome to Make Academy. कैसे आप लोग? आज हम देखेंगे 6.2, 6.1 और 6. इससे पहले इंट्रोडक्शन अपन ने देख चुका है ट्रायंगल चैप्टर का। 6.2 देखेंगे। 6.2 में आज अपन देखेंगे इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में अपन देखेंगे कि 6.2 एक्सरसाइज को सॉल्व करने के लिए आपको क्या क्या आना चाहिए वो अपन को देखेंगे आज अपन। आज अपन देखेंगे 6.2 सॉल्व करने के लिए क्या क्या चीज़ें अपन को रिक्वायरमेंट है। तो पहली चीज़ देखिए, तो पहला अपन को देखना है कि मान लीजिए एक ट्रायंगल है अपने पास, एक ट्रायंगल मान लीजिए अपना है ABC नाम का एक अच्छा सा ट्रायंगल है, ठीक है, ABC नाम का एक ट्रायंगल है अपना। एक लाइन बना दीजिए, जैसी मैंने एक लाइन बनाई इधर पे, एक लाइन बनाई तो ये दो पॉइंट पे कट करेगी। डी मान लीजिए पॉइंट है और ट्रायंगल का नाम दे दीजिए ABC, triangle है अपना ABC। एक लाइन बनाई डी। तो जो थ्योरम दी गई, जो साइंटिस्ट ने थ्योरम दी गई, जो थ्योरम दी गई वो बोली गई है कि अगर जो डी लाइन जो लाइन है अपनी डी, वो पैरेलल है थर्ड साइड के, पैरेलल है थर्ड साइड के, तो वो दो साइड्स को इक्वल रेशियो में डिवाइड करेगी, वो दो साइड्स को इक्वल रेशियो में डिवाइड करेगी। यानी कि उनका कहने का मतलब है कि एक लाइन तीसरे साइड की किसी भी एक साइड के पैरेलल है, तो अपन देख ले पैरेलल है कि नहीं है, तो अपन बोल सकते हैं कि डी पैरेलल है बीसी के, डी पैरेलल है बीसी के। तो इतना तो अपन ने बोल दिया, देखते सही बोल दिया। अब पैरेलल होने के बाद क्या कंडीशन है, तो पैरेलल होने के बाद क्या कंडीशन क्या है कि जो ए बी है, मतलब कि ए बी जो लाइन है ए बी, वो दो पार्ट में डिवाइडेड है। ए बी है ना, दो पार्ट में डिवाइडेड है, एक है AD plus DB, एक है AD plus DB, और AC है, AC भी दो पार्ट में डिवाइड हो गई, एक हो गई ए से ई प्लस ई से सी, ए से ई प्लस ई से सी। तो साइंटिस्ट ने बोला है कि इनके रेशियो क्या आएंगे, बराबर आएंगे। तो इनके किन के रेशियो, अगर मैं ए से डी जाऊं फिर मैं डी से बी जाऊं, पहले मैं ए से डी गया फिर मैंने रेशियो लिया डी से बी का, बराबर किसके आएगा, ए से ई का, ए से ई का और ई से सी का, ए से ई का और ए से सी का। ये क्या रिजल्ट है, ये क्या रिजल्ट है इसका थेल्स थ्योरम का, ठीक है। रिजल्ट देख लिया आपने, ए से ई डी से बी। सिंपल सी बात है, एक ट्रायंगल बनाना, एक लाइन बना देना, तीसरी साइड को उसको पहले कर देना, फिर दोनों रेशियो को डिवाइड कर लेना। तो एक एक पॉइंट पे जाना, पहले ए से डी गए, फिर ए से डी से बी गए, फिर ए से ई गए, फिर ई से सी गए, है ना। तो लिख दिया अपन ने इधर पे। अब समझिए इधर पे क्या बोला, पैरेलल लाइन क्यों बोली गई। अगर डी पैरेलल नहीं होती बीसी के तो कभी इक्वल पार्ट में डिवाइड कर पाती क्या? कभी भी नहीं कर पाती इक्वल पार्ट में डिवाइड। ऐसी लाइन होती, ऐसी टेढ़ी जा रही होती तो ये ऊपर ज़्यादा बनता नीचे कम बनता, इधर पे ऊपर कम बनता नीचे ज़्यादा बनता, तो कभी भी इक्वल रेशियो में डिवाइड नहीं होता। लेकिन पैरेलल है तो इक्वल रेशियो में डिवाइड है, तो इसको बोला गया Thales theorem, basic proportionality theorem बोला गया। तो इसका प्रूफ भी देख लेते अपन। तो प्रूफ समझने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो प्रूफ समझने के लिए आपको ना कुछ डायग्राम बनाने पड़ेंगे ना, कुछ डायग्राम बनाने पड़ेंगे। तो मान लीजिए इधर पे अपन ने टू प्रूफ क्या प्रूफ करना है अपन को, AD upon BC equal to AD upon DB, AD upon DB।
equal to AE upon EC। ये था अपना प्रूफ करना था, अपन को प्रूफ करना था। तो अपन क्या करते हैं सबसे पहले, क्या फर्स्ट स्टेप में क्या करते हैं, ज्वाइन कर दो, ज्वाइन BE and DC। अपन ने क्या करते हैं, ज्वाइन कर दिया BE and DC को। तो जैसे अपन ने BE और EC को ज्वाइन करा तो अब क्या फिगर बन गया, ऐसा फिगर आ गया, ठीक है, ऐसा फिगर आ गया। अब क्या बोला, डी और BC को अपन ने ज्वाइन करा। अब डी और BC को ज्वाइन करा तो डी और BC को जैसे अब मैंने ज्वाइन करा, बी और DC को ज्वाइन करा। अब देखिए ट्रायंगल ADC, देखिए triangle ADE, triangle ADE, triangle ADE पे, हाँ ट्रायंगल AE पे क्या करते हैं अपन, परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं। क्या करते हैं, perpendicular draw, perpendicular draw, draw. मान लीजिए इधर पे मैंने ई से EM join करा, एक परपेंडिकुलर मैंने इधर पे ज्वाइन करा, ठीक है, और एक परपेंडिकुलर मैंने इधर पे ज्वाइन करा, ठीक है। इसको नाम दे दीजिए, नाम दे दिए मैंने इधर पे एम और एन नाम दे दिया, कोई सा भी नाम दे सकते हैं आप, लेकिन ना जो साइड बाय साइड हो उनका नाम दे दीजिएगा। जैसे AB नाम दे दिया, PQ नाम दे दिया, XY नाम दे दिया, ये सब क्या याद रखने में अपन को आसानी होती है, इसलिए अपन ने ऐसे नाम दे दिया अपन को। तो इधर पे नाम दे दिया अपन ने एम और एन नाम दे दिया। अब क्या करते हैं अपन ने ड्रॉ कर दिया, draw perpendicular, draw perpendicular on, draw perpendicular on AD and AE, ठीक है। परपेंडिकुलर अपन ने ड्रॉ करा, AE और ED पे ड्रॉ करा, तो एरिया कितना आ गया। अब परपेंडिकुलर ड्रॉ कर ही लिया तो एरिया कितना आ गया, एरिया किसका, एरिया लिखूं मैं, एरिया ADE का, ADE का एरिया क्या आ गया मेरे पास, हाफ एरिया क्या होता है, हाफ बेस इंटू हाइट होता है, half base into height, half base into height होता है। तो हाफ बेस कितना है, बेस देखिए यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करा तो यहाँ से आप देखिएगा, यहाँ से तो जैसे मैं इसको, मैं इस ट्रायंगल को मैं ऐसे बना देता हूँ, ऐसा समझिए ट्रायंगल इधर पे, हाँ इधर पे इसका बेस है AD, इसका बेस है AD, base है AD और इधर पे ई पॉइंट है। तो ई से मैंने ड्रॉ करा एम, ई से मैंने ड्रॉ करा एम, एम परपेंडिकुलर। तो इसका बेस क्या है, बेस है अपना AD है, बेस क्या अपना AD है, और बेस है अपना AD, और हाइट कितनी है इसकी, EM, height कितनी EM, height कितनी EM है हाइट, ठीक है। दूसरा देखिए इसी को इसी का एरिया में एक दूसरे तरीके से भी लिख सकता हूं, तो वो कितना आएगा, एन भी तो परपेंडिकुलर है, DN भी तो परपेंडिकुलर है। अगर मैं इसकी जगह क्या लिखूं, AED, AE की जगह अगर मैं बेस ले लूं, मैं AE base ले लूं, मैं AE base ले लूं और डी को पॉइंट ले लूं, तो अब मेरा इधर पे क्या बनेगा, डी से एन तक बनेगा, डी से एन तक बनेगा। तो DN भी क्या परपेंडिकुलर है AE के, DN भी क्या परपेंडिकुलर है AE के, तो इसका एरिया क्या आ जाएगा, हाफ DN into AE, half DN into AE, half DN into AE, ठीक है, हाफ DN into AE आ गया। इधर तक आपको समझ में आया, हाफ DN into AE आया, ठीक है, ठीक है। तो इधर से अपने पास ADE के दो फॉर्मूले आ गए, एक हो गया हाफ AD into EM और हाफ DN into AE, ठीक है। इधर तक बात क्लियर है। अब किसकी बात करें तो ऊपर वाला पार्ट तो अपना क्लियर हो गया, ऊपर वाला पार्ट अपना क्लियर हो गया। अब अपन को प्रूफ करने के लिए क्या चाहिए, DB चाहिए और EC चाहिए, DB और EC। तो DB और EC आपको कहाँ से मिलेगा, दूसरे वाले फिगर से मिलेगा। तो इधर तक आपने नोट कर ही लिया होगा। इसके बाद मैं आपको बताता हूँ, मैं इधर पे रफ कर रहा हूँ, इधर पे मैं रफ कर रहा हूँ, ज्वाइन BC and ED वगैरह, तो ये सब चीज़ें इसके बाद देखिए आप, अब इधर पे देखिए ADBE देखिए, triangle DBE, triangle DBE, triangle DBE देखिए एंड triangle DEC देखिए, DEC, they are congruent, they are congruent, they are congruent because they have same base, they have same base, same base कितना उनका D है, बेस कितना उनका D है, they have same base and they are in same, in parallel lines। किसके पैरेलल लाइंस इधर पे D है और BC है, D है और BC है। मतलब सीधी सी बात यह है, DBC के पैरेलल है, DBC के पैरेलल है, तो अपन को पता है कि और दोनों का बेस क्या सेम है, दोनों का बेस क्या सेम है। अगर बेस सेम होता है तो दोनों के एरिया क्या होते हैं, बराबर होते हैं, एरिया क्या होते हैं, बराबर होते हैं, एरिया क्या हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं। DEC यानी कि एरिया ऑफ triangle DBE बराबर हो गया एरिया ऑफ triangle DEC के, क्योंकि दोनों सेम बेस पे बन रहे हैं और दोनों दो परपेंडिकुलर, दो पैरेलल लाइन के बीच में बन रहे हैं। जब दो पैरेलल लाइन और दोनों का बेस सेम होता है तो उनके एरिया क्या होते हैं, बराबर होते हैं, उनके एरिया क्या होते हैं, बराबर होते हैं, ठीक है। इतनी बात समझ में आई आपको, इतनी बात समझ में आई। अब इसके बाद क्या देखना है अपन को कि कैसे अपन प्रूफ करें कि DB और EC कैसे लाएं। तो DB और EC लाने का सबसे अच्छा तरीका क्या है, दोनों के एरिया लिख लीजिए। तो दोनों के एरिया लिख लीजिए। तो सबसे पहले area of triangle DBE, DBE का एरिया देखिए, तो DBE का एरिया क्या हो जाएगा, half base into height, half base into height. तो बेस कितना है इतना, बेस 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 क्या था अपना, बेस है DB है, बेस कितना है DB है, और हाइट कितनी हो गई। इधर पे देखिए जैसे ही सीधे जाएंगे अपन, जैसे सीधे जाएंगे तो ये दोनों कहाँ पे मीट कर रहे हैं, EM पे मीट कर रहे हैं, तो इनकी हाइट भी क्या आएगी, EM के बराबर ही आएगी, EM के बराबर आ गई। दूसरा देखिए एरिया ऑफ ट्रायंगल किसका, DEC देखिए, DEC देखिए, DEC, तो इसका कितना आएगा, half base into height, half base into height. तो इधर पे क्या आ गया, हाफ बेस कितना हो गया, बेस, अब इनका बेस कितना हो जाएगा EC, base कितना हो जाएगा इनका EC हो जाएगा। और ये कहाँ पे मीट कर रहे हैं, ये कहाँ पे मीट कर रहे हैं, इधर पे DN पे मीट कर रहे हैं, ये कहाँ पे मीट कर रहे हैं, इधर पे DN पे मीट कर रहे हैं। तो इनका बेस कितना हो गया EC, base कितना हो गया EC, और हाइट कितनी हो गई DN, height कितनी होगी DN, height कितनी हो गई DN हो गई, ठीक है। इतना समझ में आया। और दो अपने पास दो थ्योरम और दो चीज और थी अपने पास, एक था अपने पास एरिया ऑफ, एरिया किसका था, ADE का, ADE का, वो किसके बराबर था, हाफ बेस कितना था अपना AD into EM, और दूसरा एरिया कितना था इसी का ADE का, ADE का कितना था half AE into DN, half AE into DN। अब चार इक्वेशन आ गई अपने पास, ये आ गई फर्स्ट, ये आ गई सेकंड, ये आ गई थर्ड, और ये आ गई फोर्थ इक्वेशन आ गई है, फोर्थ इक्वेशन आ गई है। ये चार इक्वेशन आ गई। और दूसरी चीज अपन को क्या पता कि DEB बराबर है DEC के, हाँ, यानी कि इधर लिख देता हूं मैं area of DEB is equal to area of AR का मतलब एरिया है, इधर पे शॉर्ट फॉर्म में लिखा मैंने DEB इसके कितने DEC के, DEC के दोनों का एरिया क्या है बराबर है, दोनों का एरिया क्या है बराबर है, ठीक है, दोनों के एरिया क्या बराबर है। और ये चार इक्वेशन आ गई। अब क्या करें, अब सॉल्व करने का सबसे अच्छा तरीका देखिए, सेम सेम वर्ड देखिए, इधर पे EM है, इधर पे EM है, इधर पे DN है, इधर पे DN है। तो मैं क्या करूं, तो मैं क्या करता हूं, फर्स्ट वाली को थर्ड से डिवाइड कर देता हूं और सेकंड वाली को फोर्थ से डिवाइड कर देता हूं। फर्स्ट वाली को थर्ड से डिवाइड कर दूं और सेकंड वाली को फोर्थ से डिवाइड कर देता हूं। अब देखिए मेरे पास क्या आएगा इधर पे, इधर पे यहाँ अच्छे से देखिएगा आप, फर्स्ट वाली को मैंने क्या करा, सेकंड से डिवाइड करा, तो फर्स्ट वाली क्या थी मेरी, फर्स्ट वाली क्या है मेरी, एरिया कितना, area of DEB divide by area of triangle ADE। तो इसका एरिया कितना है हाफ, इसका बेस था DB into height किसकी थी इसकी EM divide by half, इसका एरिया कितना था AD और हाइट कितनी थी EM, ठीक है। तो इसको डिवाइड करा, हाफ से हाफ गया एंड EM से EM गया, तो इसका कितना गया DB upon AD आ गया, DB upon AD आ गया। दूसरे में इसको क्या रहता, फर्स्ट को थर्ड से डिवाइड करा था, फर्स्ट को डिवाइड करा था थर्ड से, इसमें क्या करेंगे सेकंड को फोर्थ से करेंगे, सेकंड को डिवाइड करेंगे फोर्थ से, ठीक है। सेकंड को डिवाइड करा फोर्थ से तो कितना आ गया area of DEC, area of DEC, DEC divide by area of ADE divide by area of ADE। तो एरिया ऑफ DEC कितना है हाफ, हाफ कितना इधर पे कितना आएगा हाफ EC into DN, इधर पे कितना हो जाएगा हाफ, हाफ कितना हो जाएगा इधर पे हाफ AE into DN, तो DN से DN के हाफ से हाफ गया, तो कितना आ गया इधर पे EC upon AE, EC upon AE आ गया, ठीक है। अब अपन को पता है कि DEB बराबर किसके, DEC के बराबर है, एरिया ऑफ DEB बराबर किसके, DEC के बराबर है, और ADE तो सेम है, ADE तो सेम है, तो इधर पे मैं क्या लिख सकता हूँ कि एरिया ऑफ DEB divide में एरिया ऑफ, सब इक्वेशन को आप सेम सेम करके लिख दीजिए, इक्वल लगा के सबके आगे लिख दीजिए, area of DEC upon area of ADE equal to क्या लिख दूं मैं, DB upon AD equal to EC upon AE, DB upon AE, DB upon AD equal to EC upon AE, hence proof, hence proof. तो ये होगी मेरी बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम प्रूफ हो गई है। कब प्रूफ हुई है, जब DE बराबर है BC के, DE बराबर है BC के, उसके बाद ही मैंने इसको प्रूफ कराया है। हाँ, अगर DE बराबर BC के नहीं है तो प्रूफ नहीं होगी। एक एक स्टेप को मैंने एक एक सिंपल तरीके से मैंने बताया है, और जो तरीका मैंने पैटर्न बताया उसको आपको आसानी से याद रहेगा। बस आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है इधर पे कि DEB और DEC मैंने अच्छे से नहीं समझाते, इसलिए मैं अच्छे से समझा देता हूँ। DEB और DEC दोनों ही बिटवीन दो पैरेलल लाइन के बीच में बढ़ रहे एंगल, और दोनों का बेस क्या है, सेम है, इसलिए वो दोनों एंगल क्या है, बराबर है। तो वो दोनों ट्रायंगल के एरिया क्या है, बराबर है, वो दोनों ट्रायंगल के एरिया क्या है, बराबर है। वो अपन ने क्लास 9 में पढ़ा था। हाँ, तो उसको बस आप ध्यान से अच्छे से नोट डाउन कर लीजिएगा, इसको आप अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम का अपन कन्वर्स देखते हैं। तो कन्वर्स देखने के लिए आप क्या करिए, कन्वर्स भी सेम है, सेम ही अपना सेम सेम चीज़ है। जब जो अपन ने वैसे प्रूव करा था, जब लाइन पैरेलल तो अपन डिवाइड करते, तो कन्वर्स क्या कहता, अगर डिवाइड हो रही तो पैरेलल रहेगी, अगर डिवाइड हो रही तो पैरेलल रहेगी। तो जैसे मान लीजिए ट्रायंगल है, ट्रायंगल बोल दीजिए अपना ABC triangle है अपना, ठीक है, ABC अपना ट्रायंगल है, और कोई भी लाइन इसको D9 line है जो वो इसको डिवाइड कर रही है। तो अपने पास क्या गिवन, क्या अपने पास गिवन है अपने पास कि AD upon DB equal to AE upon EC, ये अपने पास गिवन है, ये चीज़ अपने पास गिवन है। अब अपन को प्रूफ क्या करना है, प्रूफ क्या करना है अपन को, प्रूफ करना है कि DE parallel होनी चाहिए BC के, DE क्या होनी चाहिए, पैरेलल होनी चाहिए BC के। तो प्रूफ कैसे करेंगे, तो प्रूफ करेंगे अपन उल्टी मेथड से। तो प्रूफ करने के लिए कोई मेथड ऐसे ऐसे समझ लीजिए आप, मान लीजिए आप सिनेमा हॉल में गए, अपने पेरेंट्स को आपने नहीं बताया कि आप सिनेमा हॉल में गए हैं, आप गए मान लीजिए सिनेमा हॉल में गए। अब आपके पेरेंट्स को पता चला कि आप सिनेमा हॉल में गए हैं, आपके पेरेंट्स को किसी ने बोला कि आप सिनेमा हॉल में गए और आपने बोला था कि मैं अपने फ्रेंड के यहाँ जा रहा हूँ, तो आपके पेरेंट्स क्या करेंगे, आपके पेरेंट्स जाएंगे सिनेमा हॉल में, चेक करके आएंगे कि आप गए हैं कि नहीं करे। तो उन्होंने पहले माना ना कि आप सिनेमा हॉल में हो गए, जब ही तो वो गए। अगर वो मानते नहीं कि सिनेमा हॉल में हो ही नहीं तो कैसे वो जाते। तो इसलिए अपन प्रूफ क्या करेंगे, इसको प्रूफ करने के लिए क्या करेंगे अपन, अगर डी पैरेलल है बीसी के, अगर डी पैरेलल है बीसी के, तो अपन क्या प्रूफ करेंगे कि पैरेलल है ही नहीं, तो इधर पे पैरेलल नहीं है। तो अपन एक दूसरा पॉइंट ले लेते हैं, इधर पे मान लीजिए, इधर पे एक पॉइंट ले लीजिए, मान लीजिए ई डैश ले लिया, नाम दे दिया, क्या नाम दे दिया अपन ने, ई डैश नाम दे दिया, ठीक है, E dash on the point AD। तो अपन क्या लिखेंगे इधर पे, सबसे पहले क्या लिखेंगे, draw DE dash on side BC, on side AB, ठीक है, ऑन साइड AB। अपन ने क्या करा, ड्रॉ करा DE dash on the side AB, AB से AB पे अपन ने क्या करा कि अपन ने मान लिया कि ये साइड क्या ई पॉइंट, ई क्या एक पॉइंट है जिसपे डी से ई अपन ने ज्वाइन करा है। हाँ, अब उसके बाद क्या करेंगे अपन, अब उसके बाद अपन को गिवन है, अपन के पास क्या गिवन चीज क्या है अपने पास, ठीक है, गिवन क्या है कि AD upon DB equal to AE upon EC। जैसा अपने पास गिवन था A D dash on the side AB draw करा, उसके बाद क्या करा AD upon DB equal to AE upon EC। तो इधर पे क्या है, डी डैश है, अपन ने क्या माना डी डैश है, अपन ने क्या माना कि डी भी अभी पहला नहीं है डीसी, अभी पहला नहीं है बीसी के। अब जब पहला नहीं है तो डी अपन ने क्या माना डी से ज्वाइन करते D on the side AB। अब बोल देते अपन कि डी ई डैश है, जो डी ई डैश है वो किसके पैरेलल है, बीसी के पैरेलल है, ऐसा अपन बोल देते हैं। डी ई डैश किसके पैरेलल है, बीसी के पैरेलल है। मतलब कहने का मतलब ये है कि डी अगर पैरेलल नहीं थी बीसी के तो डी डैश होगी पैरेलल बीसी के, तो अपन ऐसा मान लेते हैं D dash equal to parallel है, और अपन को ये गिवन है, इतना चीज अपन को गिवन है। तो अपन ने डी, जब D dash equal to BC के पैरेलल है तो अब जो ट्रायंगल है अपना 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 ट्रायंगल क्या हो गया, ऐसा बन गया ABC, इधर पे डी इधर पे ई डैश आ गया। तो अकॉर्डिंग टू थ्योरम नंबर 1, थ्योरम नंबर 1 और बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम BPT, जैसे अपन ने on the triangle basic proportionality triangle on ABC पे लगाया अपन ने, ABC पे जैसे अपन ने लगाया, ए Triangle ABC पे लगाया, तो इसके अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, ए से डी जाएंगे जब अपन ए से डी जाएंगे और डी से बी जाएंगे, इधर पे किसके जाएंगे, ए से ई जाएंगे, ए से ई डैश जाएंगे और ई डैश से सी के बराबर जाएंगे। अगर अपन जाएंगे तो ये दोनों के रेशियो में डिवाइड करेगा, ये दोनों रेशियो में डिवाइड करेगा, क्योंकि अपन ने इधर पे बोला है कि D dash equal to BC के पैरेलल है, ठीक है। इधर पे ये अपने पास, और दूसरी इक्वेशन क्या अपने पास कि अपन बोल रहे हैं कि ए से बी, ए से डी और डी से बी जाने पे अपन किसको मीट करेंगे, ए से ई को मीट करेंगे और ई से सी को मीट करेंगे, ठीक है। अब देखिए ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, अगर मैं ए से डी जाता हूं और फिर डी से बी जाता हूं, तो ये दोनों इक्वेशन तो क्लियर है अपने पास, ए से डी गए, डी से बी गए, इसमें भी ए से डी गए, डी से बी गए, तो डी पॉइंट पे अपने अपन को कोई दिक्कत नहीं। लेकिन इस पॉइंट पे क्या कह रहा है कि पहले ए से ई डैश जाना पड़ेगा और इस पॉइंट पे क्या कह रहा है कि पहले ई से ई जाना पड़ेगा। तो या तो अपन ई से ई डैश जाएंगे या तो अपन ई से ई जाएंगे, तो दोनों अपन जा नहीं सकते। तो अपन क्या कहेंगे, E and E dash, E and E dash are same point, are क्या है, सेम पॉइंट है, आर क्या है, सेम पॉइंट है, ठीक है, आर क्या है, इन सेम पॉइंट है। ऐसा तो होगा नहीं कि आप अपने सिनेमा हॉल भी गए और अपने फ्रेंड के यहाँ भी गए, ऐसा तो होगा नहीं, इसलिए आप क्या होगे, एक ही जगह पे होगे, या तो आप सिनेमा हॉल में होगे या तो आप अपने फ्रेंड के यहाँ होगे। तो इसी तरह क्या ई और ई डैश क्या है, सेम पॉइंट है, ई और ई डैश क्या है, सेम पॉइंट है, इसलिए अपन क्या बोलेंगे कि डी क्या है, पैरेलल है बीसी के, डी क्या है, पैरेलल है बीसी के, hence proof, hence proof, hence proof आया, जिसको बोलते हैं converse of basic proportionality theorem. अब अपन दोनों थ्योरम को लिखते हैं और उसको समझते हैं कि इसका असली मीनिंग क्या है। दोनों थ्योरम को एक बार अच्छे से समझते हैं, दोनों थ्योरम कहना क्या चाहती है। तो दोनों थ्योरम सेम चीज कहना चाहती है, पर अच्छे से समझ लीजिए आप। तो पहली थ्योरम क्या कह रही है कि अगर कोई ट्रायंगल है अपने पास, ट्रायंगल है अपने पास ABC, triangle है अपने पास ABC, किसी भी दो साइड को आप ले सकते हैं। मान लीजिए मैंने इधर पे लिया AB को लिया और AC को लिया, आप किसी भी दो साइड को ले सकते हो। आप जैसे मान लीजिए ट्रायंगल है, फिर से वही ट्रायंगल है ABC, अभी मैंने AB और AC को लिया तो आप AB और BC को ले लीजिए, ठीक है, AB और BC को ले लीजिए, या फिर आप किसी भी दो साइड को ले सकते हो। तो अपने और दूसरी कौन से कॉम्बिनेशन बन सकते हैं मेरे पास कि इन दोनों को ले लूँ। इस केस में क्या आएगा, इस केस में DE है लाइन, DE है लाइन, और इधर पे भी DE है लाइन। ये एक लाइन तीन अलग अलग पार्ट पे डिवाइड कर सकती है, मतलब एक टाइम पे एक ही पे डिवाइड करेगी, है ना। तो इससे क्या कहेंगे अपन कि डी पैरेलल है किसके, BC के, डी पैरेलल है किसके, BC के। इससे क्या कहेंगे अपन, डी पैरेलल है किसके, AC के, किसी भी दो पॉइंट को। इससे क्या कहेंगे अपन कि DE इसे क्या बोलेंगे, डी पैरेलल किसके, ए बी के, डी पैरेलल किसके, ए बी के। तो थ्योरम नंबर 1 कहती है कि अगर ऐसा है, अगर ऐसा हो रहा है तो क्या आएगा रिजल्ट अपना, जो अपना रिजल्ट आएगा वो आएगा AD upon DB equal to AE upon EC, AE upon EC। ये आएगा पहले वाले ट्रायंगल से। हाँ, इस वाले ट्रायंगल से ऐसा आएगा रिजल्ट, क्योंकि अपन जहां पर कट कर रहा है उस पॉइंट तक जाना है, उसके बाद फिर दूसरे पॉइंट तक जाना है। तो इसमें पहले अपन ए से डी गए, फिर डी से बी गए, इसमें ए से ई गए, फिर ई से सी गए, तो ए से डी गए, फिर डी से बी गए, फिर ए से ई गए, फिर ई से सी गए। इस ट्रायंगल में देखिए, इस ट्रायंगल में अपन कहाँ जाएंगे, पहले बी से डी जाएंगे, फिर डी से ए जाएंगे। तो इधर पे क्या आएगा, बी से डी जाएंगे, फिर डी से ए जाएंगे, और इधर पे क्या आ जाएगा, फिर से बी से ई जाएंगे और ई से सी जाएंगे, बी से ई जाएंगे और ई से सी जाएंगे। ठीक है, तीसरे ट्रायंगल में दिए तो तीसरे ट्रायंगल में अपन कहाँ से जाएंगे, सी से डी जाएंगे, फिर डी से ए जाएंगे, तो सी से डी जाएंगे, फिर अपन डी से ए जाएंगे, और फिर सी से ई जाएंगे, फिर ई से बी जाएंगे, सी से ई जाएंगे, फिर ई से बी जाएंगे। ठीक है, ये हो गए अपने तीन। ठीक है, इन तीनों केस में से अपने पास कोई से भी एक केस आ सकता है। अब दूसरी थ्योरम देखिए, तो दूसरी थ्योरम क्या कहती है, इसका उल्टा कहती है। दूसरी थ्योरम क्या है, इसका कन्वर्स है। तो कन्वर्स का मतलब क्या हो गया इधर पे, कन्वर्स का मतलब है कि अगर रेशियो में डिवाइड कर रहा है तो वो तो उसके पैरेलल रहेगी। पहली थ्योरम में क्या था, पैरेलल के बाद रेशियो में डिवाइड हो रहा था, और कन्वर्स में क्या है, अगर डिवाइड कर रहा है तो उसके पैरेलल रहेगी। तो फिर से अपन एक ट्रायंगल ले लेते हैं, उसका नाम चेंज करके PQR लिख देते हैं, PQR, और फिर एक लाइन है XY divide कर रही है। अगर डिवाइड कर दोनों सेम रेशियो में डिवाइड होता है, यानी कि P से Q और Q P से X, X से Q किसके बराबर हो जाता है, P से Y, P से इधर पे Y है, हाँ, P से Y और Y से R के बराबर हो जाता है। Then if अगर ऐसा है, if this happen then क्या हो जाएगा, अपन बोलेंगे XY parallel है किसके, QR के पैरेलल है। उसमें क्या था, पहले पैरेलल था उसके बाद डिवाइड कर रहा था, इसमें पहले डिवाइड कर रहा है उसके बाद क्या है, पैरेलल है। ठीक है, इधर तक आपको समझ में आया होगा। आप घबराइएगा मत, आप जो प्रूफ आपने देखा ना वो थोड़ी लेंदी है, लेकिन वो आपको मैंने बहुत आसानी से समझा, तो आप अच्छे से देखिएगा उस प्रूफ को और थ्योरम को देख के घबराइएगा मत, क्योंकि इसके बाद जब अपन क्वेश्चन करेंगे ना तो आपको बहुत अच्छे से आसानी से बहुत समझ में आएगा। तो इसके बाद अपन क्वेश्चन देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें एक्सरसाइज का नहीं क्वेश्चन ना, एक्सरसाइज का क्वेश्चन नहीं है, लेकिन मैं आपको एक एग्जाम्पल की तरह से समझा रहा हूँ। एक कोई सा ट्रायंगल ABC, तो ठीक है अपन ने ट्रायंगल बना लिया ABC, ABC triangle बनाया अपन ने।
ठीक है, ABC triangle बनाया। अब बोला नहीं PQ parallel to BC है, तो PQ एक लाइन बना दी, ठीक है, PQ line बना दिया, वो दो कट कर रही वो आप लिख लीजिएगा, इसमें क्वेश्चन में मेंशन नहीं है, ठीक है। अब क्या, अगर PQ है पैरेलल है BC के, PQ parallel to BC है, PQ क्या है पैरेलल है BC के, तो अपन क्या बोल सकते हैं कि A से P, P से B equal to कितना होगा, A से Q upon Q से C, ठीक है, A से Q upon Q से C according to Thales theorem, Thales theorem और BPT basic proportionality theorem, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग अपन बोल सकते हैं। अपन को पता है कि ए से पी और पी से बी का रेशियो कितना अपने पास 3/4 है, तो वैल्यू पुटअप कर देता हूँ, तो 3/4 इक्वल टू ए से क्यू, ए से क्यू गए तो कितना है अपने पास, ए से क्यू है 6 और अपन को क्यू से सी निकालना है, क्यू सी निकालना है अपन को, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए तो QC 3 into QC equal to 6 into 4, QC कितना आ गया 6 इंटू 4 अपॉन 3, 3 से डिवाइड कर दो 2, मतलब कितना आ गया 8 सेंटीमीटर, कितना आ गया 8 सेंटीमीटर आ गया। किस क्यू से सी अपना कितना आ गया 8 सेंटीमीटर आ गया, यानी कि क्यू सी की लेंथ कितनी होगी अपने पास 1 सेंटीमीटर होगी। बहुत सिंपल क्वेश्चन था। अब क्या होता है इस, ठीक है, इधर तो आप नोट कर लीजिए, फिर आपको एक कॉमन सी चीज़ बताता हूँ, बेसिक चीज़ें बता देता हूँ आपको, और उसके बाद अपन वीडियो को एंड करते हैं, फिर अपन नेक्स्ट वीडियो में 6.2 पूरे देखेंगे। क्या होता है, सेम फिगर ले लीजिए, क्वेश्चन को मत दीजिएगा, अभी अपन ऐसे जनरली समझिए। ए से P, P by P upon B equal to AQ upon QC, ठीक है, ऐसा लिखा मैंने। हाँ, अगर मैं दोनों साइड +1 कर दूं, दोनों साइड क्या करूं प्लस का 1 कर दूं, जैसे मेरे पास है 2/3 इक्वल टू 2/3 होता है, अगर मैं दोनों में +1 करूं तो 2/3 प्लस 1, इधर भी क्या आएगा 2/3 प्लस 1, प्लस करेंगे तो 5/3 इक्वल टू 5/3 आ जाएगा, ठीक है, 5/3 प्लस 5/3 आ गया, तो 5 5 क्या हो गया 2 प्लस 3 इक्वल टू 5 आया, 2 प्लस 3 इक्वल टू 5 आया, यानी कि न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर हमेशा न्यूमरेटर में आ जाएगा +1 करने पे, ठीक है, numerator plus denominator equal to numerator में आ जाएगा। तो वही चीज़ को मैं आपको समझाना चाहता हूँ। AB upon PB में +1 करिए, AB upon PB plus 1 equal to AQ upon QC plus 1। अब देखिए, अब देखिए कुछ होगा इसमें, AB जैसे LCM लेंगे तो PB इधर के नीचे क्या आ जाएगा, PB आ जाएगा। इधर पे देखिए AQ upon QC plus QC, ठीक है, ठीक है। इसको देखिए इधर मैं क्या लिख सकता हूँ, AB, AB को मैं किसके बराबर लिख सकता हूँ, पहले मैं A से P जाऊँ फिर P से B जाऊँ, तो क्या लिख दूँ मैं AP plus PB। AC देखिए AC AC क्या हो जाएगा, ए से क्यू जाऊँ फिर क्यू से सी जाऊँ, ए से क्यू जाऊँ फिर क्यू से सी जाऊँ, यानी कि AP plus PB किसके बराबर हो गया मेरा, AB के बराबर हो गया। किसके बराबर हो गया मेरा, AB के बराबर हो गया, डिवाइड बाय PB हो गया। AQ plus QC किसके बराबर हो गया, AQ plus QC AC के बराबर हो गया, AC upon QC हो गया, AC upon QC हो गया, ठीक है। ये हो गया पहली चीज़, ये होगी फर्स्ट। हाँ, अब देखिए इसी को इन्वर्स कर दीजिए, इसी को क्या करिए, इन्वर्स करिए। तो जैसे ही मैं इसको इन्वर्स करूंगा तो क्या आ जाएगा मेरा, PB upon AB equal to QC upon AC, PB upon AB equal to QC upon AC। Inverse करा तो ये सब बेसिक चीज़ें होती हैं, बेसिक चीज़ें होती हैं। मान लीजिए अगर आपको AC की लेंथ दी है, AC की लेंथ मान लीजिए 8 सेंटीमीटर दी है और AQ दी है 4 सेंटीमीटर, 3 सेंटीमीटर मान लीजिए, और अब आपको QC निकालना है, क्योंकि रेशियो में क्या आता है, AQ आता है और QC आता है, तो AQ को तो पता है लेकिन QC नहीं पता, तो अपन क्या लिखेंगे QC को, तो QC को मैं क्या लिख सकता हूँ, AC minus AQ, मतलब कि 8 minus 3 equal to 5 centimetre, 8 minus 3 equal to 5 centimetre. ये बेसिक चीज़ें हैं जो आपकी क्वेश्चन को क्या करेंगे, डिफिकल्टी लेवल पे ले जाएंगी। तो आपको ये बेसिक चीज़ें अगर आएंगी तो आपको कोई सा भी क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं लगेगा। इस वीडियो में अपन ने 6.2 तक इंट्रोडक्शन देख लिया, अब अपन नेक्स्ट वीडियो में 6.2 का एक्सरसाइज देखेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। कोई भी डाउट हो आपको, कोई सा भी डाउट हो, सिंगल टॉपिक मतलब बहुत कॉमन सा भी डाउट हो तो आप उसको कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। अगर ज़्यादा डाउट आ रहा है तो आप हमारे इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो कर लीजिए, उस पर आप अपने डाउट पोस्ट कर दीजिएगा, आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। Thank you for watching.